नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ईशान, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel being doctor official पे। उम्मीद करता हूं आप सभी लोग बढ़िया होंगे। तो दोस्तों NEET 2024 के Application Form का प्रोसेस स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। अभी इस वीडियो में सबसे ज़रूरी जो चीज़ है बच्चों, Application Form तो आप भरोगे, ठीक है, लेकिन उससे पहले अपने पास डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए होंगे अपने को, ठीक है, वो जान लेना ज़रूरी होता है। इस वीडियो में अपन बात करेंगे इसी पर, ठीक है। मैं आपको बताने वाला हूँ कंप्लीट लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट जो कि आपको Application Form भरते टाइम अपलोड करने होंगे, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर है उसी के बारे में अपन बात करेंगे, ठीक है। तो कंप्लीट अच्छे से वीडियो को देख लीजिएगा, हर एक स्टेप जो मैं समझाता हुआ चल रहा हूँ, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट किस तरह से आपको अपलोड करना है, कैसा होना चाहिए, ठीक है, सभी पर मैं डिटेल में बात करूँगा। इस वीडियो को अच्छे से देखिएगा, ठीक है। तो चलिए let's begin the video without wasting your time. तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको रिक्वायर होंगे Application Form में, ठीक है। जो इन्फॉर्मेशन बुकलेट में दे रखा है बच्चों, वही कंप्लीट मैं आपको बताने वाला हूँ और इनकी ही जरूरत आपको पड़ेगी, ठीक है। सबसे पहली चीज़ mandatory is your passport size photograph, ठीक है। आपको अपने पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ बनाना है। दूसरा है पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ। दोनों ही तरह के फोटोग्राफ कैसे होते हैं मैं आपको बताऊंगा आगे, लेकिन पहला है पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, दूसरा है पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ, ठीक है। तो जो आप passport and post card size photograph बनाएंगे बच्चों, वो वाइट बैकग्राउंड में होना चाहिए, यानी आपकी फोटो के पीछे जो बैकग्राउंड होना चाहिए वो वाइट होना चाहिए। साथ ही आपकी जो फोटोग्राफ है बच्चों, उसमें नीचे की तरफ, ठीक है, आपका नेम आएगा ऊपर और नीचे डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ होनी चाहिए, यानी कि आपका नेम आएगा कंप्लीट नेम, ठीक है, और जो आपने जिस डेट को भी फोटोग्राफ ली होगी वो डेट आनी चाहिए। और ध्यान रहे फोटोग्राफ 1 जनवरी 2024 के बाद का होना चाहिए, उससे पहले का नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ भी मेंशन करनी होगी और फोटोग्राफ जो है 1 जनवरी 2024 के बाद का होना चाहिए। तो ये तो दो चीज़ होगी। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ थोड़ी छोटी होती है, पासपोर्ट साइज जो, जो कि हम देखते ही हैं, ठीक है। लेकिन जो पोस्ट कार्ड साइज होती है ना बच्चों, वो पोस्ट कार्ड साइज होती है, थोड़ी बड़ी होती है फोटो। वो फोटोग्राफर जो भी आप बोल, जिससे भी आप फोटो बनवाएंगे वो बना के दे देगा। पोस्ट कार्ड साइज बोल देना उसको। एक आपको कितनी बनानी है तो आपको बोल दूँ दो तो एटलीस्ट आप दो या तीन आप at least post card size photograph बना लीजिए, क्योंकि आगे काउंसलिंग में और एडमिट कार्ड में आपको पेस्ट करनी होती है, इसलिए एक या मतलब एक से ज़्यादा मतलब कि दो या फिर तीन बनाइए, दो बना लेंगे कोई दिक्कत नहीं है। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आप बहुत सारी बनवाइए, ठीक है, जितनी ज़्यादा हो सके बनवाइए, क्योंकि अभी तो आपको अपलोड करनी है स्कैन करके, लेकिन जब काउंसलिंग होगी तो आपको बहुत सारी नंबर में चाहिए होगी ना जब आप एडमिशन लेंगे। तो एटलीस्ट मैं कहूँगा 10 से ऊपर नंबर में आप बनवा लीजिए, एटलीस्ट 10 तो बनाइए, बाद में और बनवा लेना, लेकिन 10 तो एटलीस्ट बना के रखिए। इससे ज़्यादा बनवाते हैं तो और भी बेटर है, ठीक है। तो ये पोस्ट कार्ड साइज और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ मैंने आपको बताया। नेक्स्ट आपको जो चाहिए होगा, आपको अपलोड करना होगा डॉक्यूमेंट, वो थर्ड नंबर पे आप देख सकते हैं, प्रेजेंट या फिर परमानेंट एड्रेस प्रूफ। अब इसमें क्या अपलोड करना है, ये काफ़ी सारे बच्चों का कन्फ्यूजन है। तो प्रेजेंट या परमानेंट एड्रेस प्रूफ में आप लोग, अगर आप इंडियन सिटीजन है, है ना, इंडियन नेशनल सिटीजन है, तो कोई भी गवर्नमेंट आईडी जिसमें एड्रेस लिखा हो, जैसे कि आप अपना आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं, आधार कार्ड में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपका मूल निवास प्रमाण पत्र यानी कि ये डोमिसाइल Certificate बना हुआ है अपनी स्टेट का, वो भी आप अपलोड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
जो चीज़ आपको ध्यान में रखनी है वो साइज़ है, ठीक है, फिफ्टी से थ्री हंड्रेड के बी के बीच में होना चाहिए और फॉर्मेट जो होता है पीडीएफ होना चाहिए। Post card and passport size photograph में आपको ध्यान रखना है, जो साइज़ है वो ten K B to two hundred K B होना चाहिए और फॉर्मेट जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट होना चाहिए। आपको फोर्थ नंबर पे तो सॉरी सेकंड नंबर पे जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, देखिए आप देख सकते हैं सिग्नेचर का ऑप्शन आ रहा है, तो सिग्नेचर भी आपको अपलोड करना होता है। अब सिग्नेचर जो है बच्चों वो ब्लैक पेन से आपको साइन करके अपलोड करना है, ठीक है, ध्यान रखना वाइट शीट पे, वाइट पेपर पे ब्लैक पेन से आपको साइन करके अपलोड करना है। इसका जो साइज़ है फोर टू थर्टी के बी होना चाहिए, चार के बी से तीस के बी के बीच का साइज़ होना चाहिए, फॉर्मेट जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए, ठीक है। प्रेजेंट एड्रेस, परमानेंट एड्रेस मैंने आपको बता ही दिया। इंडियन सिटीजन है तो आप लोग अपना जो है आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं या फिर डोमिसाइल Certificate आप अपलोड कर सकते हैं जिसमें एड्रेस मेंशन होता है, ठीक है, और पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। जो एनआरआई कैंडिडेट्स हैं यानी कि आउटसाइड इंडिया के हैं, ओ सी आई या एनआरआई कैंडिडेट्स हैं, उनको अपना पासपोर्ट पासपोर्ट में एड्रेस प्रूफ होता है वो आप अपलोड कर सकते हैं, पासपोर्ट का फोटो, ठीक है, पीडीएफ। नेक्स्ट अपन बात कर लेते हैं फोटो पोस्ट कार्ड मैंने आपको बताई थी। नेक्स्ट नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है वो है left and right hand fingers, ठीक है। अब मैं आपको बता दूंगा सैंपल के रूप में कैसे आपको अपलोड करना है। अपने सारी अंगुलियां, ये पाँच और पाँच, ठीक है, इस तरह से आपको एक पेपर पे, है ना, इंक लगा के एक पेपर पे आपको अच्छे से जब आप इस पे पेस्ट करेंगे तो आपका फिंगर फिंगरप्रिंट आ जाएंगे, ठीक है। पूरी फिंगर्स यहाँ तक, है ना, पूरी यहाँ तक लेनी है आपको, पूरी यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक लेनी है पूरी फिंगर, और थंब इंप्रेशन यहाँ तक लेना है, ठीक है। तो पूरा मतलब कि आपकी लगभग हाफ से ज़्यादा फिंगर्स आ जाए और थंब इंप्रेशन आ जाए, ऐसा आपको लेकर के पेपर पे पेस्ट कर लेना है, उसको स्कैन करवा लेना है। साइज़ क्या रहेगा इसका, साइज़ रहेगा चार से लेकर के तीस के बी के बीच में होना चाहिए, जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए, वो भी अपलोड करना होगा। नेक्स्ट आपको जो अपलोड करना है थंब इंप्रेशन अलग से अपलोड करना है, ठीक है, थंब इंप्रेशन भी आपको अलग से जो है यहाँ पर अपलोड करने होंगे, वो भी आपको चार से तीस के बी के बीच में अपलोड करना है। इसके अलावा टेंथ क्लास Certificate आपको अपना अपलोड करना है, टेंथ क्लास का जो Certificate है, मैट्रिकुलेशन Certificate, वो आपको अपलोड करना है, है ना। ध्यान रहे Certificate का मतलब है Certificate, मार्कशीट आजकल क्या होता है, चलो कॉमन हो गई है चीज़, ठीक है, मार्कशीट एंड Certificate दोनों एक साथ आते हैं ना, एक ही फॉर्मेट में, एक ही पेज में आते हैं ना। लेकिन पहले क्या हुआ करते थे, हो सकता है आपके बोर्ड में अलग होता हो कि Certificate अलग आता है और मार्कशीट की अलग आती है ना, जहाँ पर जहाँ पर नंबर लिखे हुए होते हैं, आपकी स्कोर लिखा होता है, परसेंटेज लिखी हुई होती है, वो मार्कशीट होती है, और Certificate होता है जिसमें आपकी डेट ऑफ बर्थ वगैरह मेंशन होती है। तो अगर आपका अलग अलग बना हुआ है तो आपको खाली Certificate अपलोड करना है, अगर आपका एक ही आया है, एक ही पेज में आपको दोनों चीज़ें मिली है तो आपको वो पूरा अपलोड कर देना है, ठीक है। वो पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना है आपको fifty to three hundred K B. इसके अलावा अगर आप किसी Category से बिलोंग करते हैं, जनरल Category से बिलोंग करते हैं, तो आपको कोई भी Category Certificate अपलोड नहीं करना है। लेकिन आप रिजर्व Category से बिलोंग करते हैं, जैसे कि O B C, N C L, ई डब्ल्यू एस से या फिर एस सी एस टी से, तो आपको अपना Category Certificate भी अपलोड करना होगा, ठीक है। अब इसके रिगार्डिंग कोई भी क्लैरिफिकेशन तो नहीं दिया है कि कहाँ कब, कब तक का Validity होनी चाहिए इन्फॉर्मेशन बुकलेट में कहीं पे भी, लेकिन अगर आप अभी क्योंकि फर्स्ट अप्रैल से ही रिन्यू होते हैं तो उससे लास्ट ईयर का भी चलाएंगे तो चल जाएगा, अपलोड कर देना, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपका जो भी बना हुआ है तो आप बन, बना करके बना हुआ है तो ऑलरेडी बना लीजिए, अगर नहीं बना हुआ है तो अब कोशिश कीजिए कि जल्द से जल्द बन जाए, है ना, क्योंकि आपको एक महीने का समय, एक महीने के अंदर बन जाए तो ठीक है। क्योंकि पहले क्या हुआ करता था, एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दिया करता था जो कि इस बार नहीं दिया गया। अब उस पर देखते हैं, हो सकता है एक दो दिन में कोई अपडेट आए एम टी ए की तरफ से तो अपन बाद में अपडेट करेंगे। लेकिन अगर आपका बना हुआ है, ठीक है, तो आप लोग जो है ज़रूर से एक बार ना इसमें अपलोड कर देना, कोई दिक्कत नहीं होगी। बात कर लेते हैं Caste Certificate की, तो Caste Certificate आपको अपलोड नहीं करना है, वो काउंसलिंग के टाइम पे आपसे मांग लिया जाएगा। तो ये सारे डॉक्यूमेंट, इसके अलावा कोई भी डॉक्यूमेंट आपको अपलोड नहीं करना है जितने भी मैंने आपको बताया। अब मैं आपको एक बार सैंपल बता देता हूँ किस तरह से आपको अपलोड करना होगा, ठीक है। एक एक करके मैं सारे सैंपल आपको बता देता हूँ। इन्फॉर्मेशन बुकलेट आप पढ़, पढ़ लीजिएगा, कंप्लीट डिटेल इसमें हर एक चीज़ के बारे में दे रखी है। अब जैसा ये पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ, इसको देखिए, यहाँ पर नेम ऑफ कैंडिडेट ऊपर आएगा, डेट ऑफ टेकिंग फोटोग्राफ, इस तरह से आपको लेनी है, ठीक है। पोस्ट कार्ड साइज फोटोग्राफ थोड़ी बड़ी होती है, ये भी आपको अपलोड करनी होगी। अब सिग्नेचर एंड थंब इंप्रेशन आपको इस तरह से मैंने आपको बताया ना, वैसे आपको स्कैन करके अपलोड करना होगा। सिग्नेचर वाइट बैकग्राउंड पर, वाइट शीट पे ब्लैक पेन से होना चाहिए। तो ये सैंपल भी मैंने आपको जल्दी से बता दिया है, ठीक है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। फॉर्म भरने से पहले ये सभी डॉक्यूमेंट रेडी रखिए ताकि आप कोई आपको डिले नहीं हो फॉर्म फिल करने में, और आराम से फॉर्म भर दीजिएगा, कोई गलती नहीं कीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा कोई भी डाउट है अगर Application Form के रिगार्डिंग तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। नेक्स्ट अपन वीडियो में बात करने वाले हैं क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन कोड के बारे में डिटेल में, कि कौन से स्टूडेंट को कौन सा कोड चूज़ करना चाहिए। तो उस वीडियो को जरूर से देख लीजिएगा, और चैनल अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। हर एक अपडेट, हर एक इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग और NEET एग्जामिनेशन, रिगार्डिंग और काउंसलिंग, हर एक स्टेट का अपडेट मैं आपको इस चैनल के माध्यम से देता रहूँगा। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। Thank you so much for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, टेक केयर।